बैतल्चुले के बाहुल यादिवासी अंचल में इन दिनों सरकारी स्कूल भवनों की हालत बहुत ही दायनिय होती जा रही है इन स्कूल भवनों की छट जगर जगर से गिर रही है तो कहीं दिवार तक नहीं है मामला भीमपूर ब्लॉक की ग्राम पंचाए डुलारिया के केकडिया खुरत के प्रात्मिक शाला भवन की हालत कई सालों से जरजर हो चुकी है स्कूल की छट से प्लास्टर गिरने लगा है जिसकी वज़र से कभी भी बच्चे हादसे का शिकार हो सकते हैं लेकिन जिम्मिदार इस पर चुप्पी सादे हुए है मेरे से भी कई बार लोगों ने बोल दिया है मैंने भी दो तीन तीन बार प्रस्ताव बना कर उच्चस्त विभाग को दे चुका हूं लेकिन अभी तक कोई उस पर रिस्पांस नहीं मिल पाया है अभी प्रधान मंत्री आदी आदा सब्सक्राम योजना के अंतरगत वहां अपरित कर्च के लिए चौद्धार इंग्रत हुई है और साथ ही उसका बाउंडिवाल के लिए भी प्रस्ताव मना के भेजा है देखिए कपतक राजशी आती है क्या होता है ये तो अभी अधर वाली बात है लेकिन इस्तिती वास्त में प्रात्मिक शाला की बहुत ही वेकार इस्तिती है मैं तो सासन से यही चाहूंगा कि इस वोर अपना ध्यान दे और जल्दी से जल्दी केकड़िया खुर्द जो प्रात्मिक शाला है ये भवन का निर्मान जल्दी से जल्दी हो मैं यही चाहूंगा रादला मरस्कुले प्रात्मिक सिक्षक एक रिदमाजमिक साला कुल्दर संख्या 102 यहां कि इस्कूल का कंडिशन बहुत ही खराब है बरसात के समय में हमको बहुत मुसीबत को सामना करना पड़ता है और हमें नवीन बिल्डिंग का सुक्रित हो तो अच्छा है क्योंकि हमको बहुत परियसानी से किलास लगाना पड़ता है तो मिसा गावाल हमें कहते हैं कि सिक्षा विपाक को कुछ लेटर उनको अउगत कराओं कई मीडिया परभारी आकर या चुनाव के समय में आकर वीडियो वीडियो बना के लिए जाते है फोटो किशी के लिए ल हमाला केकड़ा खुर्द मैं बच्चे उनको स्कूल पहुंचा रहा हूँ तो इसकूल का कंडिशन बहुत ज्यादा खराब है देखने के इच्चा है नहीं और एक स्कूल को जा नए स्कूल का है नए श्कूल चखेत है हमारा केकड़ा खुर्द में गिरने का संभावना चल रहा है हमारा किकड़ा खुर्दी स्कूल का